तो और मेरे सभी गेमर भाइयों, कैसे हो? I hope सब मस्त होंगे। इसी के साथ आप सभी के लिए फिर से आ चुके हैं न्यू इंटरेस्टिंग video लेकर। तो आज की इस video का टॉपिक बेसिकली हमारा उन गेमर्स भाइयों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है जो कि किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर किसी को एंटरटेन करना चाहते हैं या फिर उसमें अपना करियर बनाना चाहते हैं सिर्फ और सिर्फ गेमिंग के जरिए। कुल मिलाकर यहाँ कहने का मतलब मेरा ये है, अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहते हो अपने एंड्रॉइड मोबाइल में, चाहे फिर आपका लो एंड device हो या फिर अच्छा device हो जैसे कि आठ जीबी या फिर उससे ऊपर कोई भी रैम वाला मोबाइल है, तो आज की इस video में आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा, आपको कंफ्यूजन में नहीं डालूंगा, क्योंकि मुझे पता है आपने इस video से पहले और भी screen recorder के लिए video देखी होंगी और उन सभी video में आपको भाई एक screen recorder के बारे में नहीं बताया होगा, लगभग तीन या चार screen recorder के नाम बताए होंगे और उनके सेटिंग बताए होंगे। तो आप वहीं पर कंफ्यूज हो गए होंगे कि इनमें से हमारे लिए एक कौन सा बेस्ट होने वाला है। तो भाई इस कंफ्यूजन में मैं आपको बिल्कुल नहीं डालूंगा, सिर्फ और सिर्फ एक ही एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा, चाहे फिर आपका कितना भी लो एंड device हो, ठीक है। सबसे पहले मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, आपके सामने जो गेम प्ले चल रहा है इस टाइम पर उसी screen recorder से रिकॉर्ड हुआ है। तो अब आप इस video को 720p पर करके देखना, क्योंकि आपको उससे video की क्वालिटी का पता चल जाएगा कि आपकी video की क्वालिटी क्या आने वाली है। अब मैं video की क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए आपको एक टिप्स और देना चाहता हूँ। अगर आप पे video की एडिटिंग करना बहुत अच्छे तरह से आता है तो भाई इसकी क्वालिटी आप और भी इंप्रूव कर सकते हो, क्योंकि मुझसे ना भाई video की एडिटिंग करनी अभी इतने अच्छे तरह से आती नहीं है। अगर आप पे आती है तो भाई इसकी क्वालिटी इंप्रूव कर सकते हो, ठीक है। अब इस एप्लीकेशन का नाम क्या है और उसको डाउनलोड कहाँ से करना है, ये सब video के एंड में बताऊंगा। फिलहाल के लिए आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते टाइम सेटिंग क्या रखनी है screen recorder की, जिससे आपको लैग देखने के लिए ना मिले, उस बारे में हम बात करेंगे। अब जब आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो आपको दिख रहा होगा सेटिंग्स का आइकन, ठीक है। तो आपको सेटिंग्स में जाना है। जैसे ही आप सेटिंग्स में जाओगे आपको सबसे ऊपर दिखाई दे रहा होगा ऑडियो सेटिंग्स, ठीक है। तो अब आपने इसको ओपन करना है। जब आप इसको ओपन कर लोगे तो आपको भाई चार ऑप्शन दिखाई देंगे, mute, microphone, internal audio, internal and microphone. अगर आप यहाँ पर म्यूट सेलेक्ट कर लेते हो तो आपको गेम के अंदर कोई भी साउंड नहीं आएगा, ना ही गेम का और ना ही आपका, ठीक है। अब आपको दूसरे नंबर पर दिखाई दे रहा होगा माइक्रोफोन। अगर आप इसको सेलेक्ट कर लेते हो तो आपको आवाज आएगी सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी, जो आप बोलोगे गेम के अंदर वही आवाज आएगी, गेम का कोई भी साउंड आपको नहीं सुनाई देगा। अब आपको तीसरे नंबर पर दिखाई दे रहा होगा इंटरनल ऑडियो। लगभग सभी को इसके बारे में पता होगा, फिर भी एक बार और बता देता हूँ। अगर आप इसको सेलेक्ट कर लेते हो तो आपको सिर्फ और सिर्फ गेम के जो साउंड होते हैं, गोली चलने के, व्हीकल चलने के, वही आवाज आएगी, बाहर का कोई भी साउंड नहीं आएगा, चाहे फिर आप बोलो या फिर कोई भी साउंड हो, बाहर का साउंड नहीं आएगा। अब चौथे नंबर पर है इंटरनल एंड माइक्रोफोन। तो इसका मतलब यह है कि इंटरनल गेम के अंदर का साउंड और जो भी आप एयरफोन में या फिर मोबाइल में बोलोगे गेम के अंदर, वो भी आपका साउंड भी आएगा। अब जो अपना चौथे नंबर का और दूसरे नंबर का ऑप्शन है, अगर आप इनको सेलेक्ट करके खेलते हो तो उनमें एक ही प्रॉब्लम है कि इनमें बाहर के साउंड भी आते हैं, जैसे कि आप तो बोलोगे वो तो जाएगा ही जाएगा, लेकिन बाहर में कोई गाड़ी चल रही है, फिर कोई भी आपको आवाज़ मार रहा है, तो भाई उसकी रिकॉर्डिंग भी हो ही जाएगी, ठीक है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो इंटरनल ऑडियो के नीचे भाई इंटरनल ऑडियो की जो वॉल्यूम है उसको आप बढ़ा भी सकते हो। जैसे कि गेम के अंदर का आवाज़ है उसको आप इंक्रीज करना चाहते हो, बहुत ज़्यादा आवाज़ आए तो आप वॉल्यूम को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। तो कुछ इस तरह से आप अपने हिसाब से ऑडियो सेटिंग्स का यूज कर सकते हैं। उसके बाद आपने बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा वीडियो सेटिंग्स का ऑप्शन, तो इसको आपने ओपन करना है। जैसे आप इसको टच करते हो तो नीचे से एक शटर ओपन हो जाता है। अब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा रेजोल्यूशन, और आपका मोबाइल है तीन जीबी रैम का, तब आपको इन सभी में से 540p को सेलेक्ट करके खेलना है। फिर दूसरे नंबर पर अगर आपके पास फोर जीबी रैम वाला मोबाइल है तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा 640p और 720p, ठीक है। तो इन दोनों में सबसे पहले आपको 720p पर सेलेक्ट करके रिकॉर्डिंग करनी है, लेकिन अगर आपका वहां पर गेम लैग करता है फिर आपको 640p पर रखना है। अब बात आती है अगर आपका चार जीबी रैम से ऊपर कोई भी मोबाइल है, ठीक है, तो आपको 720p और 1080p दोनों में से कोई भी सेलेक्ट करके खेल सकते हो, दोनों में क्वालिटी अच्छी आती है। फिर उसके नीचे आप देख सकते हो क्वालिटी, जैसे ही आप क्वालिटी पर जाओगे तो आपको यहाँ पर दिखाई देंगी एमबी पर सेकंड। अगर आपका मोबाइल तीन जीबी रैम वाला मोबाइल है तब आपको आठ एमबी पर सेकंड रखना है, अगर फिर भी लैग करता है तो आपको छह एमबी पर सेकंड पर रखना है, ठीक है। अब अगर आपका मोबाइल फोर जीबी रैम वाला मोबाइल है तब आपको बारह एमबी पर सेकंड पर सेलेक्ट करके रखना है। लेकिन अगर आपको लगता है कि हाँ भाई हमारा डिवाइस लैग कर रहा है बारह एमबी पर सेकंड पर, तब आपको दस एमबी पर सेकंड पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद अगर आपका मोबाइल है छह जीबी रैम वाला मोबाइल, तो आपको क्या करना भाई चौदह एमबी पर सेकंड पर सेलेक्ट कर लेना है। लेकिन फिर वही बात, अगर आपको लैग दिखाई दे तो आपको भाई बारह एमबी पर सेकंड पर रख लेना है। और अगर आपके पास छह जीबी रैम से ऊपर कोई भी मोबाइल है, कोई भी डिवाइस है, तो आपको चौदह एमबी पर सेकंड से सोलह एमबी पर सेकंड पर सेलेक्ट करके रखना है। इन सभी के बाद आता हमारा एफपीएस। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक सौ बीस एफपीएस भी आपको परचेस करना पड़ेगा और नब्बे एफपीएस भी आपको परचेस करना पड़ेगा। तो भाई सिक्सटी एफपीएस हमारा इनेबल है बिना परचेस के, तो भाई यही अच्छा है हमारे लिए। अब अगर आपका मोबाइल तीन जीबी रैम वाला मोबाइल है तो आपको चालीस एफपीएस पर रखना है, और अगर आपके पास चार जीबी रैम वाला मोबाइल है तो आपको पचास एफपीएस पर रखना है, और उससे ऊपर कोई भी मोबाइल है तो आपको साठ एफपीएस पर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसको अपने हिसाब से सेलेक्ट करने के बाद आपने बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है ओरिएंटेशन, तो इसको आपने लैंडस्केप पर सेलेक्ट कर देना है। इन सभी को सेलेक्ट करने के बाद आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा रिकॉर्डिंग मोड। तो यहाँ पर अगर आपका मोबाइल छः जी बी रैम से ऊपर है तो यहाँ पर परफॉर्मेंस मोड सेलेक्ट कर लेना है, लेकिन अगर आपका छः जी बी रैम से नीचे है तो भाई नॉर्मल मोड पर ही रहने देना। अब आप उसी के नीचे देखो काउंट डाउन बिफोर स्टार्ट, मतलब स्टार्ट होने से पहले जो सेकंड चलती है, जैसे आप रिकॉर्डिंग स्टार्ट करते हो तो सेकंड चलती है थ्री टू वन, ये वो वाली सेटिंग, इसको आप ऑफ भी कर सकते हो और अपने हिसाब से इंक्रीज भी कर सकते हो, ठीक है। अब उसी के नीचे आप देख सकते हो हाइड फ्लोटिंग बॉल, मतलब आपने देखा होगा जब आप कभी भी भाई स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करते हो तो वहां पर सेकंड दिखाई देती है और वो वीडियो में भी आती है, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो में नहीं दिखानी है तो भाई इसको टिक करके ही रखना है। फिर उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो keep recording when screen is off, अगर आपको स्क्रीन ऑफ करने के बाद भी रिकॉर्डिंग चालू रखनी है तो भाई इसको भी सेलेक्ट करके ही रखना है, ठीक है।
और इसके बाद आप कोई भी ऐसी काम की चीज़ नहीं है जो भाई आपको बतानी पड़े। अब बात आती है भाई इसको कहाँ से डाउनलोड करना है, तो इसके लिए सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर पर और वहाँ पर आपने सर्च करना है एक्स रिकॉर्डर। जैसे ही आप सर्च करोगे तो आपके सामने ये वाला रिकॉर्डर आ जाएगा, इसको आपने इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद जैसे ही आप इसको ओपन करोगे तो थोड़ी बहुत परमिशन मांगेगा, जो भी ये परमिशन मांगे वो इसको इनेबल कर देनी है। परमिशन देने के बाद मैंने आपको सेटिंग्स बता ही दी, अगर आपका लो एंड device है तब आपको क्या रखनी है, अगर आपका अच्छा device है तब आपको क्या रखनी है। अब अगर video में किसी भाई को कुछ समझ में नहीं आया तो भाई video में कमेंट करना आपको, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं निकाल कर दूं। तो गाइज कुल मिलाकर यही थी आज की हमारी recorder वाली video. अगर आपको video एक परसेंट भी हेल्पफुल रही हो तो video को लाइक करना मत भूलना, और इसी तरह की हेल्पफुल video देखने के लिए चैनल को subscribe करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना। तो फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।